Assalamualaikum, good morning, good afternoon and good evening. कैसे हैं प्यारे प्यारे viewers? So upspecialzaika में आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ bakra eid specials Qureshi kebab recipe. आज हम बनाएंगे इसे घर पर, तवे पर हम बनाएंगे ये seekh kabab और बनेंगे बहुत ही ज़्यादा लजीज। अब इसके लिए आपको बिल्कुल भी कोयला लगाने की या भट्टी लगाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो चलिए देख लेते हैं इस रेसिपी को हमने कैसे बनाया है। तो मैंने लिया है यहाँ पर मशीन का पिसा हुआ आधा किलो कीमा, जिसमें मैंने 50 से 60 ग्राम थोड़ी चिकनाई भी ली थी। इससे हमारे कबाब अंदर से सुपर जूसी और सॉफ्ट भी बनते हैं। अब इसमें ऐड करेंगे हम 1 टीस्पून नमक, half teaspoon red chilli powder, half teaspoon chilli flakes यानी कुटी हुई मिर्चें, 10 से 12 हरी मिर्च और 2 मीडियम साइज़ की मैंने अनियन ली थी जिन्हें ग्रेट कर लिया था और इसके पानी को बिल्कुल स्क्वीज़ करके फिर इसमें ऐड किया है। 2 टीस्पून पिसा हुआ धनिया का पाउडर, हाफ़ टी स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और मुट्ठी भर चॉप्ड हरा धनिया जिसे अच्छे से वॉश करके बारीक बारीक चॉप किया है वो भी इसमें ऐड कर देंगे। 1 लेमन जूस और फिर डाला है मैंने 2 चम्मच देसी घी। आपके पास देसी घी ना हो तो आप बटर भी ले सकते हैं और इन सभी को हम कर देंगे अच्छे से मिक्स। देसी घी ऐड करने से जो हमारे कबाब हैं और जो हमने इसमें चिकनाई यूज़ करी है और या फिर हम इसमें जब बटर यूज़ करते हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा, आपने देखा होगा जब आप कबाब खाते हैं या लेकर आते हैं बाहर से तो आप बाहर आपको चिकनाई दिखाई देती है और अंदर से वो बहुत ज़्यादा जूसी बनते हैं। तो वो इसी वजह से बनते हैं because वो उसमें चिकनाई का यूज़ करते हैं और थोड़ा घी या बटर का यूज़ करते हैं। तो थोड़ा सा नमक और गरम मसाला इसमें ऐड किया है मैंने, क्योंकि नमक थोड़ा सा मुझे कम लग रहा था, और 1 टीस्पून ऐड किया है मैंने इसमें भुना हुए ज़ीरे का पाउडर। और इन सभी को कर देंगे हम अच्छे से मिक्स, बिल्कुल दबा दबा कर मिक्स करेंगे जिससे जो हमने इंग्रेडिएंट्स ऐड किए हैं इसमें वो कीमे के अंदर तक चले जाएं और कबाब हमें बिल्कुल फीके फीके ना लगे, सभी मसाले इसमें अच्छी तरह मिक्स हो जाएं। तो एक स्पेशल इंग्रेडिएंट मैं इसमें ऐड करना भूल गई थी, तो इसमें ऐड कर रही हूँ मैं हाफ़ कप भुना हुआ बेसन। तो बेसन को मैंने हल्का सा तवे पर रोस्ट कर लिया था और फिर इसको हाफ़ कप मैं इसमें ऐड कर रही हूँ और इसको भी अच्छी तरह मिक्स कर देंगे। बेसन ऐड करने से जो हमारे कबाब होते हैं वो टूटते नहीं हैं, फ्राई करते हुए बीच में से टूटेंगे नहीं, तो इसलिए बेसन आप ऐड करें तो भून कर ही तवे पर ऐड करें, इस बात का याद रखिएगा। अब कर देंगे इसको अच्छे तरीके से मिक्स और अब चलते हैं इसको कबाब बनाने की तरफ। तो मैंने इसे 10 मिनट के लिए ढक कर रख दिया था। 10 मिनट बाद मैंने इसको देखा है तो ये अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है और काफ़ी ज़्यादा अच्छे से ये हमने इसको मिक्स कर लिया है। हैंड पे लगाएंगे ऑयल और पेंसिल पे भी ऑयल लगा लेंगे। और पेंसिल मेरे पास सीके नहीं थी जिसमें हम कबाब बनाते हैं, या आपके घर के पास स्ट्रॉ हो मोटी वाली या सीख हो seekh kabab वाली, तो उसमें भी इस तरह फोल्ड करेंगे। तो मेरे पास नहीं थी तो मैं यहाँ पर पेंसिल का यूज़ कर रही हूँ और पेंसिल का यूज़ करके मैं कबाब बना रही हूँ। देखिए जैसे हम बनाते हैं सीख पर, तेज़ तेज़ हाथों, टाइट टाइट हाथों से इसे दबा के बनाएंगे और फिर ऊपर की तरफ से जहाँ पे गोल साइड है उस साइड से हम उस तरफ से इसको निकाल लेंगे। देखिए तो कितना अच्छी शेप बनी है। ऐसे ही सारे कबाबों को बनाकर रख लेंगे। तो देखिए सारे कबाब बनकर रेडी हो चुके हैं। ऑयल हमारा गर्म हो चुका है। तो मैंने यहाँ पर मस्टर्ड ऑयल का यूज़ किया है, आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल का भी यूज़ कर सकते हैं और मीडियम फ्लेम पर हम इसको फ्राई करेंगे। तो देखिए सारे कबाबों को हम इसमें डाल लेंगे वन बाय वन करके और जब ये एक साइड से फ्राई हो जाएंगे तो हम इसकी साइड को चेंज कर देंगे। तो है ना कितना आसान ये Qureshi kabab घर पर बनाना। तो इस bakra eid पर आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा। और देखिए बिल्कुल हल्के हाथों से हमें इसकी साइड को चेंज कर देना है, बिल्कुल हल्के हाथों से इसकी साइड को चेंज कर देंगे और जब ये दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन हो जाएंगे तो फिर हम इसको बाहर निकाल लेंगे और खाएंगे हम इसे घर की बनी हुई ग्रीन चटनी और अनियन के साथ, जो इसके जायके को और भी ज़्यादा दो गुना बढ़ा देती है। तो देखिए seekh kabab हमारे सिक चुके हैं, दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। इन्हें हम कर लेते हैं प्लेट आउट। सो जितने भी कबाब हैं उनको हम इसी तरीके से फ्राई करेंगे मीडियम फ्लेम पर और फिर इसको करते हैं प्लेट आउट। और हमारे कबाब बनकर तैयार हो चुके हैं। आपको ये seekh kabab की रेसिपी कैसी लगी मुझे comment में ज़रूर बताएं। चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और Bell icon को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। फिर से लेकर आऊँगी आप सभी के लिए ऐसे ही मज़ेदार रेसिपी।
आप।
तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, दुआओं में याद रखिएगा।